गर्मियों के दिन थे और गर्मियों की छुटियां भी चल रही थी राहूल जोती एक शाम दोनों अपने घर के बाहर केल रहे थे तभी उनकी मम्मी और राहूल जोती जरा इधर आओ जल्दी से तभी राहूल और जोती अपने घर को चले आए जैसे ही राहूल जोती घर के अ सब लोग जलदी नानानी के गाओं के लिए निकल पड़े राहुल जोति का नानी का घर काफी खूबसूरत और चोटा सा गाओ था जहाँ सब खेथिबारी करते थे और प्यार से रहते थे राहुल जोती जैसे ही नाना नानी के घर पहुँचे तो उनके स्वागत के लिए नाना नानी तयार खड़े थे राहुल जोती को नाना नानी वो ले राहुल जोती आजाओ हमारे पास को आजाओ फिर राहुल और जोती नाना नानी के पास जाकर उनसे लिपट गए फिर खास नाना नानी की बनाई हुई स्वादिष्ट खाना खाकर राहुल जोती ने थोड़ी देर आराम किया, और फिर दोनों अपने नाना नानी हाल का मझा लूटने के लिए तयार हो गए, ये लो तुम दोनों के लिए मैंने खास इमली का रस बनाया है, इसे जल्दी से प गए और जूला जूलते जूलते हवा में बाते करने लग गए और फिर नाना जी के साथ घूमने चले गए और फिर रात हो गई फिर राहुल जोती नानी जी के साथ रात के खाने के लिए फिर घूम कर घर लोट आए नानी जी मैं आपके हाथों से खाऊंगा नानी मुझे भी राई जोति को अपने हाथों से खिलाती हूँ फिर किया राहुल जोती ने नानी के हाथ से पीट वर कर खाना खाया और खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तैयारी करने और फिर राहुल जोती को गर्मी महसूस होने लगी नानी जी घर के अंदर कितनी गर्मी महसूस हो रही है पंखा भी गरम हवा फैक रहा है आपके घर में एसी भी नहीं है थो एसी की आदत है अब तो हमें रात भर नींद नहीं आएगी यह सुनकर नाना नानी के साथ सब लोग हसने लगे। यह देकर राहुल और जोती ज़्यादा कन्फ्यूज हो गए। आप सब हस क्यों रहे हो? हमने कुछ गलत क्या है दिया क्या? ना बेटा ना तुमने कुछ गलत नहीं कहा। छोटा सा तो हमारा गाउं है, हमारे पास एसी क सब्दे बिछाए और सोने लगे। नानी हम भी आपके पास सोएगे। हाँ हाँ, तुम दोनों मेरे पास सो जाओ, आओ, सो जाओ। फिर क्या? खुले आसमान के नीचे थोड़ी हवा में राहुल और जोती आराम से नानी के पास सो गए। और नानी से कहानिया सुनते सुनत